दोस्तों, आज का वीडियो विशेष तौर पर ऐसे लोगों के लिए है जिनको एक विशेष प्रकार के इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या है। ऐसे पुरुष जिन्हें थोड़ी सी उत्तेजना मिलते ही लिंग में तनाव तो एक बार अच्छे से अनुभव होता है या फिर थोड़ा बहुत उन्हें अवश्य अनुभव होता है, परंतु तुरंत ही लिंग से चिपचिपा स्त्राव आना प्रारंभ हो जाता है और इस तरह वो स्त्राव आते ही तनाव भी धीरे धीरे कम होना प्रारंभ हो जाता है। तो ऐसे में किया क्या जाए? यूँ तो इस रोग के लिए हर व्यक्ति विशेष की दवा अलग अलग होती है, पर आज मैं आपको एक सामान्य दवा बताने का प्रयास करूँगा जो लगभग सभी के लिए प्रभावी हो, सभी के लिए लाभदायी हो। दवा बताने से पूर्व कुछ आवश्यक जरूरी कारण जिनसे सबसे पहले ऐसे रोगी को छुटकारा प्राप्त करना होगा, उसके बाद ही औषधि का विचार करना प्रारंभ करना चाहिए, तभी बेहतर रहेगा, अन्यथा व्यर्थ में ही धन, समय और विश्वास तीनों ही नष्ट होते हुए दिखाई देंगे। तो ऐसे रोगी को सर्वप्रथम यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उसे कब्ज की समस्या किसी भी हालत में ना रहे। साथ ही साथ पेट में बहुत अधिक गैस का बनना या फिर पेट में गर्मी का होना, ऐसी समस्याओं से भी सर्वप्रथम छुटकारा प्राप्त करने का प्रयास करना होगा। इसके अलावा अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाकर ये भी सुनिश्चित कर लीजिए कि कहीं प्रोस्टेट वगैरह में किसी प्रकार का सूजन तो नहीं है या फिर मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का कोई संक्रमण तो नहीं है। साथ ही साथ ऐसा रोगी किसी भी प्रकार का यदि नशा करता है तो उसका भी त्याग करना बहुत ही अधिक आवश्यक है। साथ ही साथ बहुत अधिक मिर्च मसालेदार खाद्य पदार्थों का भी परहेज करना चाहिए। बहुत अधिक गर्मी में रहना, ऐसी स्थिति से भी दूरी बनाकर रखनी चाहिए। इसके अलावा अति उत्तेजना से भी कुछ दिनों तक दूरी बनाकर रखने की आवश्यकता हो सकती है, पर ये हर किसी के लिए मान्य नहीं है, हर किसी के लिए आवश्यक नहीं है और विशेष तौर पर पौर्ण आदि का तो बिल्कुल त्याग कर ही देना होगा। मैं अपने अधिकतर रोगियों को शायद ही कोई परहेज बताता हूँ, कुछ विशेष परिस्थितियों में कुछ एक रोगियों को अवश्य कुछ परहेज बतला देता हूँ, पर यहाँ पर परहेज बताने का उद्देश्य ये है कि मुझे नहीं पता कि किस रोगी को अन्य किस प्रकार की क्या समस्या है, उसकी ये समस्या वाकई उसको है या नहीं है, साथ ही साथ अन्य क्या अवस्थाएं, उसकी क्या समस्याएं बनी हुई है और रोगी के बारे में मुझे विस्तृत जानकारी नहीं है, तब ऐसे में सभी के लिए परहेज करना उचित ही रहेगा। तो ऐसे रोगी को किसी भी प्रकार की उत्तेजक दवा देना तो व्यर्थ ही है। ऐसे रोगी को हमेशा ये प्रयास करना चाहिए कि पहले उसकी चिपचिपे पानी की समस्या दूर हो जाए, उसके बाद भी अगर तनाव की समस्या, तनाव की दिक्कत बनी रहती है तो इसके लिए आवश्यक औषधि लेने का वो विचार करें। अन्यथा मात्र आज बताए जाने वाले चिपचिपे पानी की समस्या को दूर करने वाला नुस्खा ही पर्याप्त है। इस नुस्खे के लिए आपको तीन चीज़ों की आवश्यकता होगी। पहला, भिंडी की जड़, दूसरा सतावर और तीसरा ईसबगोल की भूसी। इन तीनों को बराबर मात्रा में लेकर इनका जितना संभव हो सके बारीक चूर्ण बना ले और फिर लगभग चार से छः ग्राम की मात्रा में दिन में दो बार भोजन के पश्चात इसका प्रयोग करना लाभदायक रहता है। पर ध्यान रखें, रात्रि का भोजन हल्का रखें। तो दोस्तों, मुझे नीचे कमेंट्स के माध्यम से अवश्य बताइएगा कि आपको ये जानकारी कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।